हेलो एवरीवन, मैं SK SINGH आज बात करने वाला हूँ NEET PG 2021 में final edit window open होने वाला है कल से। तो उसमें किस तरीके से आपको प्रोसीड करना है, कौन-कौन से स्टूडेंट को एडिट करना है और कौन-कौन से स्टूडेंट को एडिट नहीं करना होगा, किस तरीके से आपको पता चलेगा कि आपको एडिट करना है या नहीं करना है, कैसे चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। जैसा कि आप सबको मालूम है कि जो विंडो ओपन होगा वो सेकेंड अप्रैल 2020 से ओपन, ओपन होगा और क्लोज हो जाएगा फोर्थ अप्रैल 2021 को क्लोज हो जाएगा। काफ़ी कम समय है, इसी समय में आप लोगों को कहीं ना कहीं ये फाइनली एडिट कर लेना है। तो एडिट कौन-कौन से स्टूडेंट को करना है? वैसे स्टूडेंट जिन्हें कि डॉक्यूमेंट अपलोड करने में, जैसे कि इमेज हो गए, इमेज अपलोड करने में या थंब इंप्रेशन या सिग्नेचर, यही तीन चीज़ को आप एडिट कर सकते हैं। इसके अलावा किसी भी प्रकार के जो आप गलती कर चुके होंगे उसे आप एडिट नहीं कर सकते हैं, इन तीन चीज़ों को छोड़ के, ठीक है। तो इन्हें एडिट करने के लिए आपके पास एक मेल आया होगा एनबीई की तरफ से, उसमें आपको सीधा डिस्क्राइब किया होगा कि आपको क्या रिजेक्शन आ रही है, किसको आपको सुधार करना है, उसी के आधार पे आपको सुधार करना होगा। और दूसरी तरीका आपका है कि यदि आप एनबीई के साइट पे जाएंगे, जाने के बाद आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद आप प्रोसीड करेंगे तो ऑटोमेटिक आपको अगर आप, आप फोटो जो अपलोड किए होंगे वो रिजेक्ट, रिजेक्ट हो चुका होगा या थंब इंप्रेशन रिजेक्ट हो गया होगा या सिग्नेचर रिजेक्ट हुआ होगा, तो ऑलरेडी आपको दोबारा अपलोड करने का ऑप्शन दिया जाएगा, ठीक है। तो आप वहां से फिर से अपलोड कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट को का फ़ोन कॉल आ रहा है कि समा-, सर हमारे पास मेल नहीं आया है, बहुत सारे स्टूडेंट के पास मेल आया है, बहुत सारे स्टूडेंट के पास मेल नहीं आया है। तो जिन्हें मेल नहीं आया है उन्हें मान लीजिए कि आपका जो फॉर्म फिल किए हैं वो बिल्कुल ओके है, ठीक है। जिन्हें मेल आ रहा है उन्हीं को एडिट करना है। बाकी जानकारी के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में कांटेक्ट नंबर दिया हुआ है, साथ में स्क्रीन पे भी दिया हुआ है। एनबीई के तरफ से इस तरीके के मैसेज आएंगे आपको मेल पे, जिनका सही मेल आईडी डला हुआ है। जिनका मेल आईडी गलत हो चुका है उनको तो कोई नोटिफिकेशन ही नहीं आएगा। अगर कोई नोटिफिकेशन ही नहीं आता है तो मान लीजिए आपका, अ, यदि आपका जो फॉर्म फिल किए हैं वो गलत है या सही है ये तो पता ही नहीं चलेगा। तो वैसे आप लॉगिन करके आप ट्राई कर सकते हैं, लॉगिन करके आप चेक करेंगे तो आपको अगर एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया होगा तो आपको वहाँ से फिर से अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। यदि किन केस में, कौन-कौन से केस में आपको एप्लीकेशन फॉर्म को रिजेक्ट किया जा सकता है, एडमिट कार्ड आपका नहीं आएगा। सबसे पहले यदि आप एप्लीकेशन फॉर्म को अच्छे तरीके से फुलफिल नहीं किए हैं, ठीक है, कंप्लीट फॉर्म को फिल नहीं किए हैं, या डॉक्यूमेंट रिजेक्ट हो चुका होगा, जो आपने, आ, आप फोटो जो अपलोड किए या थंब इम्प्रेशन या फिर, आ, सिग्नेचर, ये आपको रिजेक्ट हो चुका हो। थर्ड नंबर पे आपने एप्लीकेशन फॉर्म का फी, फी पेमेंट नहीं किया हो, इस केस में आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कम्प्लीटली रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपको एडमिट कार्ड नहीं जारी किया जाएगा, ठीक है। तो आपको इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना है। जी हाँ दोस्तों, बाकी लास्ट तक वीडियो को जरूर चलिए एक बार आप म्यूजिक के साथ देखिए, ये स्क्रीन पे जो दिया हुआ है उसे आप खुद से भी देखें।
कर सकते हैं। बाकी हमारे यहाँ किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आती है तो आपको सोल्यूशन दी जाएगी, या फिर आपको काउंसलिंग से रिलेटेड किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आती है उसे भी अपडेट किया जाता है। हमारी टीम होती है जो आपको अपडेट करती है। हमारे यहाँ पेड सर्विस भी है, ये आपको स्टार्टिंग टू लास्ट तक दी जाती है। कैसे काउंसलिंग करना है, आपको रैंक के बिहेव पे कैसा ब्रांच मिलना चाहिए, आपका रैंक आया है उसके बिहेव पे कौन से कॉलेज अच्छे हैं, कॉलेज अच्छे हो या हो, ना हो, लेकिन ब्रांच कौन से आपके लिए डिजायर ब्रांच है, कौन सा ब्रांच आपके लिए सही है। अगर ब्रांच सही नहीं मिल रहा है तो आपको कॉलेज सही मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, डिपेंड करता है। ये दोनों चीज़ों को अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा रोल करता है ब्रांच, ठीक है। कॉलेज अच्छा मिल गया लेकिन ब्रांच अच्छा नहीं मिला, ठीक है। लेकिन इसमें आपको कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। कॉम्प्रोमाइज़ आपको तब करना चाहिए जब आपको अच्छा ब्रांच मिल रहा हो लेकिन कॉलेज सही नहीं है, तो आप सेक्रीफाइस कर सकते हैं। लेकिन आपको ब्रांच अच्छा मिल रहा है लेकिन ब्रांच अच्छा नहीं मिल रहा है और कॉलेज भी अच्छा नहीं मिल रहा है तो ये बिल्कुल गलत है। तो आप लोग स्कोर के बिहेव पे, एक अच्छी स्कोर के बिहेव पे एक अच्छी काउंसलिंग करेंगे तो आपको एक अच्छा सीट मिल सकता है। डिसीजन आपको लेना है। क्वेश्चन पेपर की अगर बात किया जाए तो क्वेश्चन पेपर जो रहेगा इस बार वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा लेंदी होगा, कोई खास नहीं होगा लेकिन लेंदी होगा और इजी भी होगा, ठीक है। तो आज ज़्यादा डरना नहीं है। बहुत सारे लोग यूट्यूब पे तरह तरह की चीज़ें बोलते जा रहे हैं कि क्वेश्चन ये होगा तो क्वेश्चन बिल्कुल लेंदी थोड़ा होगा और इजी भी होगा, कोई खास हार्ड नहीं होगा, टफ टफनेस नहीं होगा, बिल्कुल ईजिली आप निकाल सकते हैं पेपर। टोटल एट हंड्रेड मार्क्स का होगा और आराम से आप क्वालिफाई कर सकते हैं। जो स्टूडेंट बिल्कुल वीक हैं वो भी निकाल सकते हैं। डिपेंड करेगा कि अभी जो आपको अठारह दिन का टाइम बचा है, ये अठारह दिन अच्छे से करते हैं तो आप बिल्कुल आप अपने आप से क्वालिफाई कर सकते हैं।